नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे किचन में। आज हम बनाने वाले हैं साबूदाना वड़ा। तो यहाँ पर मैंने एक बाउल लिया है, उसमें एक कटोरी साबूदाना लिया है। और सबसे पहले हमें साबूदाने को अच्छे से दो से तीन पानी से वॉश कर लेना है। और यहाँ पर देखिए मैंने साबूदाने को अच्छे से वॉश कर लिया है। अभी हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इसे तीन से चार घंटे के लिए भिगोने के लिए रख देते हैं। और तीन से चार घंटे के बाद साबूदाना देखिए बहुत ही बढ़िया से यह फूल चुका है। देखिए अभी हम इसके वड़े बनाते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक और बाउल लिया है, इसमें दो उबले आलू लिए हैं। आलू को इस तरह से हाथों से तोड़कर डाल देना है। अभी हम इसमें डाल देते हैं ये जो भिगाया हुआ साबूदाना था उसे डाल देना है साबूदाने को। इसमें अभी हम डाल देंगे फल्ली के दाने को मैंने भून के दरदरा पीस लिया है, उसे डाल देते हैं। थोड़ा दो से तीन हरी मिर्ची कूट कर डाली है, थोड़ा अदरक डाल देंगे कद्दूकस किया हुआ और इसमें एक चम्मच चीनी डाल देते हैं। ये ऑप्शनल है, आपको डालना है तो डाल सकते हैं या तो नहीं डाल सकते। एक चम्मच सफ़ेद तिल डाल देते हैं और इसमें अभी हम डालेंगे एक चम्मच नींबू का रस और इसमें अभी हम डाल देते हैं स्वाद अनुसार नमक और बारीक कटा हुआ थोड़ा हरा धनिया डाल देते हैं और इन सभी को अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। हल्के हाथों से इसे मिक्स करना है। और यहाँ पर देखिए सभी अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अभी हमें हाथ पे थोड़ा सा तेल लगाना है ताकि ये अपने हाथ को चिपके ना और इसे इस तरह से थोड़ा हाथ पे लेना है और इस तरह से गोल गोल बना लेना है। अभी हम, आप चाहे तो कोई भी इसे शेप दे सकते हो। आज मैं इसको मेंदू वड़ा जो अपन बनाते हैं उसका शेप दे रही हूँ। बहुत ही क्रिस्पी क्रंची यह साबूदाने का वड़ा बनता है। देखिए, और इसी तरह से अभी हम सभी वड़े बना लेते हैं। इस तरह से देखिए गोल बना के उंगली से इसको छेद करना है। और यहाँ पर देखिए वड़े रेडी हो गए हैं। और इधर जो तेल है वो भी गर्म हो चुका है। एक कढ़ाई में मैंने तेल रखा था गर्म करने के लिए, तेल भी काफ़ी अच्छे से गर्म हो चुका है। अभी हम इसमें एक एक करके ये जो वड़ा है उसे डाल देते हैं। और ध्यान रखिए इसमें ज़्यादा वड़े नहीं डालना है, दो से तीन या तो फिर तीन से चार ही तलना है ताकि ये फटे ना, नहीं तो ये फटते हैं। और इसे देखिए इस तरह से पलटा लेना है और इसे गोल्डन ब्राउन होते तक फ्राई करना है। बहुत ही बढ़िया से यह वड़े बनते हैं। और यहाँ पर देखिए वड़े बनकर रेडी हो चुके हैं। इसे निकाल लेते हैं और इसी तरह से जो बचे हैं उसे भी डाल देना है। इसे भी एक एक करके इस तरह से डाल देते हैं। और यहाँ पर ये लीजिए, हमारे गर्मा गर्म Yummy Sabudana Vada बनकर रेडी हो गए हैं। आप लोग इस तरह से व्रत में ज़रूर से ट्राई कीजिए Yummy Sabudana Vada को। बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची यह बने हैं साबूदाना वड़ा। और खाने में तो बहुत ही टेस्टी चटपटे यह लगते हैं। आप लोग इस तरह से ज़रूर से ट्राई कीजिए Yummy Sabudana Vada. बाय बाय दोस्तों, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ और एंजॉय कीजिए यह गर्मा गर्म व्रत स्पेशल Yummy Sabudana Vada. Bye bye.